हलो फेमिली एंजल की रसे में आपका स्वागत है कैसे आप सब आज हलवा खाने का मन हो रहा है बढ़ ना बेशन ना डाल ना रावा तो किस चीज का हलवा बनेगा तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ आज स्पेशल किस चीज का हलवा बनाते हैं जिसके बैनी फिट्स भी बोड़ चादा है मज़ा आगया चलिए रसेपी स्टार्ट करते हैं अगर आपने मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब कर दीजिए अगर किया रहे तो बहुत बहुत धन्यवार साथ में बेल आइकन क्लिक कर दीजिए हैंक्यू तो देखिए सबसे पहले लेंगे हम बुन में हुए चने एक बॉल लिया है मैंने शक्कलि दीजिए Works ने क्ली आदी कप मैंने और साथ में ही लिया है देशी गी ने बहुत ही टेस्टी बनता है है और काडम्म испыт यूद लिया है आप कडम्म भी लेसकते है तो साथ में ही ले लिया है। थोड़े से ड्राइ फूड अपने सबसे डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो एक ग्लास में ने लिया है दूद और ये लिया है चांदी का वर्क डेकोरेट करने के लिए ये आपको बंसारी शॉप पे आराम से मिल जाएगा सबसे पहले चन्नों को ग्रैन कर देंगे हम और दरदरा ही करना है पूरा फाइन पौडर नहीं बनाना है तो चलिए पेन गरम कर लेंगे हम और देसीगी डाल देंगे अगर आप देसीगी पसंद नहीं करते हैं तो आप नॉर्मल गी भी डाल सकते हैं और ग्राइन किये हुए चन्ने डाल देंगे हम पाउडर तो इसमें देसीगी का मतलब यह है चन्ने सोक जादा करते है और देसीगी बहुत चिपचपा रहता है तो इसलिए यह हलवा बहुत अच्छा बनता है इसलिए इसमें देसीगी यूस होता है तो पाउडर हमारा बुन चुका है तो अब डालेंगे मिल्क, मिल्क डालने के बाद हम अच्छा से mix करेंगे तुरंती हम शकर डालेंगे, नहीं तो ये ड्राय जल्दी हो जाता है और इलची पाउडर और चौप किये हुए हम बादम और काजु डालेंगे ये एकदम खोये के जिसा बनता है अगर आपके पास ड्राय खजूर है तो थोड़ी सी वो पीसके डालिए और भी लाजवाब लगेगा अच्छे से मिक्स करेंगे दीमी आच पे कुक करेंगे जब तलग पैन नहीं छोड़ेगा ये हल्वा जब तलग इसको मिक्स करते रहना ह जिन लेडिस को पीरत में बहुत प्राब्लम होती है रत का संचारित बहुत ज़्यादा होता है उनके लिए ये रामबान हल्वा है तो ये हल्वा उनके लिए रामबान कैसे है अगर उनकी ब्लीडिंग ज़्यादा होती है तीन दिन तक ये हल्वा मॉर्निंग में खाएंग तो उनको आगे चलके ये प्रॉब्लम नहीं होगी तो देखिए हलवा हमारा ड्राइ हो चुका है इसमें उपर से भी मैंने एक चमस देशीगी डाला तो देखिए मैं निकाल रहे हूँ सौविंग बॉल में और आपको दिखाती हूँ हलवा कितना लाजवाब लग रहा है चन्नों को तो प्रोटीन का खजाना कहा गया है इसलिए तो बजरंग बली माराज चन्ने ही खाते है और सोचिए हलवे में तो हम इतनी साड़ी चीजे मिक्स कर रहे है जैसे गी हुआ ड्राइफूट हुआ तो सोचिए कितना रामबान है और कितना इमेनिटी से बरपूर है तो चलिए थोड़ी सी और ये मत सोचिए कि वजन बर जाएगा उल्टा ये हलवा खाने से आपका वजन कम होता है तो देखिए थोड़ा सा हलवे को मैंने ताश पैना दिया क्योंकि ये मुझे बहुत पसंद है अब थोड़े से इसको हम डाइमन लगा देंगे और इसके बेनीफिट सुननी है ये बलड पेशर को कंट्रोल करता है हडियां मजबूत करता है जिन बचों को सरदी बहुत रहती है उनको रात मिलेगी ये खाने से ये आपके कोलेस्टरॉल को भी कम करता है दिल को सवस्तर रखता है पूरे दिन फ्रेश रखता है मून्ड को ये खाने से तो कितनी इमनिटी से बरपूरे है ये हल्वा आपको रेसे भी पसंद आई तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना बूले और बड़िया बाद ये डाइबर्टीस के पेशन भी खा सकते हैं शुगर स्किप करके आप शुगर फ्री डाले या उसकी जगा गोरेट करें तो ये बहुत बड़िया है, तो मिलते हैं इसी तरह न्यू रेसेपी के साथ, अब तक के लिए टेक क्यार, ठेंक यू फॉर वाचिंग